दोस्तों, अगर आपको आपके iPhone में जब आप किसी भी ऐप में In-App Purchase कर रहे हैं तो इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, आपको दिखा रहा है परचेज ऊपर लिखा है लिखा है in app purchases are not allowed. Okay, यहाँ पे लिखा है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो करना क्या है, आपको सबसे पहले चले जाना है अपने iPhone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाएगा स्क्रीन टाइम का, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते ही नया इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहां पर आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। जब नीचे की ओर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखाएगा कंटेंट एंड प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शंस का, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। उस पर क्लिक करते ही आपको एक ऑप्शन दिखाएगा iTunes and app store purchases का, आप इस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाएगा In-App Purchases का, यहां पर डोंट अलाउ लिखा होगा। ओके, आपको यहां पे क्लिक करके इसको अलाउ कर देना है, बैक कर देना है, ये अलाउ सेट हो जाएगा। और अब आप जब अपने ऐप में, मतलब iPhone में किसी भी ऐप में In-App Purchase करेंगे तो आपको वो वाली प्रॉब्लम जो आ रही थी ये नहीं आएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।